दोस्तों, जब भी आप Floyd Warshall Algorithm के बारे में ऑनलाइन जाके पढ़ोगे ना तो आपको एक पहला वर्ड देखने को मिलता है कि यार डायनामिक प्रोग्रामिंग रिलेटेड एल्गोरिदम है। इस चीज से ना काफी लोग डर जाते हैं और उनको लगता है कि मे बी थोड़ी डिफिकल्ट एल्गोरिदम होगी, जो कि डायनामिक प्रोग्रामिंग के रिलेटेड एल्गोरिदम है। बट अगर आपको डायनामिक प्रोग्रामिंग की बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, बिल्कुल भी कुछ भी नहीं पता है, तो भी आप बहुत इजीली Floyd Warshall Algorithm को समझ सकते हैं, जो कि मैं आज की वीडियो में आप लोगों को समझाने भी वाला हूं एंड अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि Floyd Warshall Algorithm एक्चुअली में चलती कैसे है, क्या उसका कॉन्सेप्ट है, जो जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Luv एंड स्वागत है आपका कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग कोर्स के एपिसोड 83 में। फटाफट शुरू करते हैं कि हमारा Floyd Warshall Algorithm से। तो Floyd Warshall Algorithm है क्या ना, एक शॉर्टेस्ट पाथ फाइंड करने की एल्गोरिदम है। तो हमने लास्ट की वीडियो में पढ़ा था डाइजेक्स्ट्रा एल्गोरिदम के बारे में। तो डाइजेक्स्ट्रा एल्गोरिदम क्या होता है कि अगर हमें एक नोड दिया गया, हमने लास्ट वीडियो में ये वाला डायग्राम देखा था ना, कि अगर हमें एक सोर्स दिया गया है एंड हमें एक सोर्स से सारी की सारी वर्टिसेस का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है कि वन से लेके टू का, वन से लेके फोर तक का, वन से लेके सिक्स तक का, वन से लेके फाइव तक का, है ना, सारी की सारी वर्टिसेस तक का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है तो डाइजेक्स्ट्रा एल्गोरिदम का यूज करते हैं। बट उसमें एक सिंगल सोर्स होता है, सिंगल सोर्स होता है, ठीक है ना। डाइजेक्स्ट्रा एल्गोरिदम का एक सिंगल सोर्स होता है। अगर तुम्हें टू से फाइव का चाहिए या फोर से थ्री का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस चाहिए, वो मल्टीपल सोर्सेज हो गए, तो उसमें तुम डाइजेक्स्ट्रा एल्गोरिदम यूज नहीं कर पाओगे। तो all pair shortest path algorithm होती है कि जिसमें हर एक पेयर के बीच में कोई भी दो वर्टिसेस ले लो, उनके बीच में जो शॉर्टेस्ट पाथ फाइंड करना होता है वो हम फाइंड कर सकते हैं यूजिंग Floyd Warshall Algorithm. इसको बोलते हैं all pair shortest path algorithm. मतलब सारे के सारे पेयर्स, मतलब वन से लेके टू तक का, टू से लेके थ्री तक का, सिक्स से लेके फाइव तक का, जितने भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पॉसिबल है सारे के सारे हम निकाल सकते हैं यूजिंग वन एल्गोरिदम। उसको बोलते हैं Floyd Warshall Algorithm. अब Floyd Warshall Algorithm काम कैसे करती है, बहुत सिंपल एल्गोरिदम है। तो हमें सबसे पहले ना हमें ग्राफ में दिया क्या होगा, हमें एजेस और उसके वेट दिए होंगे। जैसे ये वाला हमारा ग्राफ है, इसमें हमें एजेस दिए हैं और उनके वेट्स दिए गए हैं। तो हमें क्या करना है ना, सारी की सारी वर्टिसेस के बीच में हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है। अब फेसेस का मतलब यहाँ पे क्या है कि हम ना सबसे पहले बोलेंगे कि हम यहाँ पे इंक्लूड करेंगे लेट्स से के वर्टिसेस। के वर्टिसेस को ना मैं अलाउ करूंगा ग्राफ में एंड उसके बेसिस पे शॉर्टेस्ट पाथ निकालना है। इसका क्या मतलब है कि लेट्स से मेरे ग्राफ में ना सिक्स वर्टिसेस हैं, one two three four five six, ये हमारी सिक्स वर्टिसेस हैं। मैं क्या बोलूंगा कि सारे के सारे शॉर्टेस्ट पाथ निकाल लो विदाउट इन्वॉल्विंग कोई भी और वर्टेक्स, विदाउट इन्वॉल्विंग कोई भी और वर्टेक्स। तो मतलब अगर मेरे को वन से टू का शॉर्टेस्ट पाथ चाहिए तो मेरे को कोई और वर्टेक्स इंक्लूड नहीं करनी है, मेरे को कोई भी और वर्टेक्स के थ्रू नहीं मैं जा सकता। मैं ये नहीं बोल सकता कि मेरे को वन से टू में थ्री के थ्रू जाना है, या मैं मेरे को वन से टू में फाइव के थ्रू जाना है, मैं किसी और वर्टेक्स के थ्रू नहीं जा सकता। ये हमारा k is equal to zero हो गया कि बेसिकली हमने कोई भी वर्टेक्स इंक्लूड नहीं करी, कि हम किसी और वर्टेक्स के थ्रू नहीं जा सकते, ठीक है। अब मैं बोलता हूँ let's say k is equal to one है ना मेरा, तो ये मैं बोलता हूँ पहला लेवल कि बेसिकली पहली वर्टेक्स के थ्रू तुम जा सकते हो, कि अगर तुम्हें टू से थ्री का या आई से जे का कोई भी आई से जे का तुम्हें शॉर्टेस्ट पाथ चाहिए तो तुम वन के थ्रू जा सकते हो, ठीक है। इस कंडीशन के साथ तुम शॉर्टेस्ट पाथ निकालो, इस कंडीशन के साथ तुम शॉर्टेस्ट पाथ निकालो। तो लेट्स से यहाँ पे ना एक एग्जांपल लेते हैं, तो एग्जांपल क्या लेते हैं, लेट्स से ये मेरा वन था, ये मेरे टू वर्टेक्स है, ठीक है, टू थ्री, और ये हो गया हमारा, और इसको एज को मैं देता हूँ लेट्स से फाइव वेट और इसको वन और वन वेट देता हूँ। तो k is equal to zero के लिए, k is equal to zero के लिए ना टू से थ्री का जो शॉर्टेस्ट पाथ है वो फाइव होगा। क्यों? क्योंकि मैं किसी और वर्टेक्स के थ्रू नहीं जा सकता, मैं वन के थ्रू नहीं जा सकता। तो ये ऑल्दो शॉर्टेस्ट पाथ है वन वन, बट मैं वन के थ्रू जा नहीं सकता हूं, ये k is equal to zero level पे है। अब मैं क्या बोलूंगा ना, k is equal to one level पे, k is equal to one level पे क्या मैं बोल रहा हूं कि मैं वन वर्टेक्स के थ्रू जा सकता हूं। कोई भी मेरे को शॉर्टेस्ट पाथ निकालना हो, मैं वन वर्टेक्स के थ्रू अगर वो पॉसिबल है तो मैं निकाल सकता हूं। तो वन लेवल पे ये जो शॉर्टेस्ट पाथ है ये ना वन प्लस वन टू हो जाएगा, मतलब ये वाला निगेट हो जाएगा और ये वाला हमारा एक्चुअल शॉर्टेस्ट पाथ हो जाएगा। K is equal to two पे क्या होगा, k is equal to two पे हम बोल रहे हैं कि वन और टू वर्टेक्सेस के थ्रू तुम जा सकते हो। तो कोई भी एक ऐसा पाथ जो वन और टू के थ्रू पास कर सकता है वो वैलिड पाथ है। तो अगर वो, वो कोई शॉर्टेस्ट पाथ बना रहा है तो वो तुम इंक्लूड कर सकते हो। तो इसमें अगर हम आगे आगे जाते रहें, तो अगर हम k, k plus one, k plus two पे जाते रहें, तो यहाँ पे एक चीज डिफाइन कर सकते हैं हम कि लेट से अगर मैं के लेवल पे था, के लेवल पे था, इसका क्या मतलब है कि मैं one two three four up till k nodes के थ्रू जा सकता हूं, ठीक है। मेरे को कोई भी आई टू जे का शॉर्टेस्ट पाथ चाहिए, मेरे को आई टू जे का अगर शॉर्टेस्ट पाथ चाहिए तो मैं इन नोड्स के थ्रू जा सकता हूं, ठीक है। अगर अब मैं के प्लस वन पे जाने वाला हूं, अगर अब मैं के प्लस वन लेवल पे जाने वाला हूं, तो अगर मैं के प्लस वन लेवल पे जाने का मतलब क्या है, ये सेम नोड्स यहाँ पे कॉपी हो गई और यहाँ पे के प्लस वन नोड आ जाएगी कि अभी पहले तो मैं one two three up till k nodes के थ्रू जा सकता था, अब मैं के प्लस वन जो नोड होगी, है ना, के प्लस वन जो नोड होगी उसके थ्रू भी जा सकता हूं। तो इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे ना दो चीज हो सकती है। पहली चीज कि जो शॉर्टेस्ट पाथ है वो हमारा के वर्टिसेस के अंदर ही लाया करेगा, कि हमारा जो शॉर्टेस्ट पाथ है वो के प्लस वन नोड आने से ना उसका कोई फर्क नहीं पड़ा। मतलब क्या इसका कि लेट से यहाँ पे मैं एक और वर्टेक्स डाल देता, थ्री, यहाँ पे मैं फोर वर्टेक्स डाल देता, ठीक है, मैं फोर से एच डाल दी, इसका टू वेट कर देता हूँ, इसका भी टू वेट कर देता हूँ। तो जब फोर इंक्लूड होगी तो यहाँ पे टू से थ्री का शॉर्टेस्ट पाथ हमारा इफेक्ट नहीं हुआ, टू से थ्री का हमारा शॉर्टेस्ट पाथ इफेक्ट नहीं हुआ। वो पहला केस है कि जो हमारा शॉर्टेस्ट पाथ है के प्लस वन के इंक्लूड होने से फर्क नहीं पड़ा, तो वो जो के वर्टिसेस का शॉर्टेस्ट पाथ था वही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा केस क्या है कि अगर शॉर्टेस्ट पाथ, अगर जो हमारा शॉर्टेस्ट पाथ है, अगर मैं के प्लस वन वर्टेक्स को इंक्लूड कर रहा हूं और उससे चेंज हो रहा है, तो हमारा शॉर्टेस्ट पाथ कैसे आएगा कि अगर मैं के प्लस वन को इंक्लूड कर लिया, मतलब वो shortest path k plus one के थ्रू जाना चाहिए, मतलब उसके एडिशन से अगर शॉर्टेस्ट पाथ इफेक्ट हो रहा है तो बेसिकली उसके थ्रू जाएगा ना। तो बेसिकली अगर मैं यहाँ पे क्या बोलता कि ये मेरा ये जो नोड का वेट था ये टू की जगह मैं यहाँ पे बोलता वन है, और यहाँ पे ये मैं बोल देता पॉइंट फाइव है, है ना। तो ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस है वन पॉइंट फाइव हो जाता है ना, और ये डिस्टेंस टू था। तो नई नोड के एडिशन से हमारा शॉर्टेस्ट पाथ मतलब चेंज होगा, नई नोड के एडिशन से हमारा शॉर्टेस्ट पाथ चेंज होगा, तो वो हमारा निकलेगा कैसे? तो वो मैं बोल सकता हूं कि हमारा जो डिस्टेंस बोलो, हमें आई टू जे का डिस्टेंस चाहिए ना, यहाँ पे आई टू जे का डिस्टेंस जो है यहाँ पे ऊपर वाले केस में आई टू जे का हमारा डिस्टेंस सेम रहा, ठीक है, ये सेम रहा। बट नीचे वाले केस में मैं क्या बोल सकता हूँ, आई टू जे का डिस्टेंस अगर के प्लस वन के थ्रू जा रहा है, क्योंकि के प्लस वन के थ्रू इफेक्ट हो रहा है, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, आई टू जे का मैं डिस्टेंस बोल सकता हूँ आई से के प्लस वन का डिस्टेंस प्लस के प्लस वन से जे का डिस्टेंस, ये चीज मैं बोल सकता हूं, है ना। ये दो डिस्टेंसेस का सम होगा आई टू जे का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, क्योंकि के प्लस वन के थ्रू जा रहा है। अब ये जो डिस्टेंस है इसकी शॉर्टेस्ट वैल्यू, इसकी शॉर्टेस्ट पाथ की वैल्यू हमारे के वाले वर्टिसेस के थ्रू ही आ जाएगी कि आई से के प्लस वन रीच करने का जो शॉर्टेस्ट पाथ है वो अगर के वर्टिसेस को ही इंक्लूड करूं उससे शॉर्टेस्ट पाथ की वैल्यू मिल जाएगी, और के प्लस वन से जे जाने की भी जो वैल्यू है वो भी सिर्फ के वर्टिसेस से ही हमें मिल जाएगी कि के वर्टिसेस को जब हमने इंक्लूड किया था तब के प्लस वन से जे जाने की वैल्यू क्या थी। तो ये बेसिकली हो गया हमारा शॉर्टेस्ट पाथ हम कैलकुलेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे ना बेसिकली हमारी एक इक्वेशन बन जाती है कि डिस्टेंस ऑफ आई जे, जिसको डीपी भी बोलते हैं यहाँ पे नॉर्मल टर्म्स में लोग, कि डिस्टेंस ऑफ आई जे जो है हमारा केथ लेवल पे क्या हो सकता है, distance of I K plus distance of K J, ये हमारे डिस्टेंस की वैल्यू हो सकती है कि डिस्टेंस आई से के का डिस्टेंस और के से जे का डिस्टेंस, एंड एज्यूमिंग कि के माइनस वन लेवल्स का जो डिस्टेंस है, शॉर्टेस्ट पाथ जो है वो कैलकुलेटेड है कि यहाँ पे one two three up till K minus one जो नोड्स थी उनके थ्रू सारा शॉर्टेस्ट पाथ ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया गया है। तो स्टार्टिंग में जब हमारे पास कोई भी मतलब जब के is equal to zero होगा तब तो हमारी जो एजेस हैं वही हमारा डिस्टेंस है। जब हम के is equal to one के पास जाएंगे तो हम देखेंगे कि भाई वन के थ्रू किसी का शॉर्टेस्ट पाथ बन रहा है क्या, तो उसके थ्रू हम ये जो फॉर्मूला है ये यूज करके हम डी आई जे की वैल्यू ना मिनिमाइज कर देंगे। हम डी आई जे की वैल्यू क्या कर देंगे, मिनिमाइज कर देंगे वन के थ्रू। फिर जब हमारा के टू हो जाएगा तो हम देखेंगे वन और टू के थ्रू कोई जा रहा है क्या, तो हम टू के लिए देखेंगे क्योंकि वन का तो ऑलरेडी मिनिमाइज हो गया ना, फिर टू का देखेंगे, फिर के प्लस वन ऐसे देखते जाएंगे। तो ये हमारी बेसिक Floyd Warshall Algorithm है। अभी तो मैं कोड में भी समझा दूंगा ना तो तुम्हें और अच्छे से क्लैरिटी हो जाएगी कि भाई ये इसको लिखना कैसे है। तो बेसिक मतलब क्या है कि अभी के लेवल्स तक, अभी के नोड्स तक मैंने कैलकुलेट कर लिया शॉर्टेस्ट पाथ क्या है, कि अगर के नोड्स को अलाउ करूं कि जो हमारा पाथ है वो के नोड्स के थ्रू जा सकता है। अब मैं के प्लस वन नोड को भी अलाउ कर रहा हूं कि भाई शॉर्टेस्ट पाथ इसके थ्रू भी जा सकता है। तो उस केस में हमारे पास दो केसेस बन गए कि या तो हमारा शॉर्टेस्ट पाथ सेम रहता है ना, सेम रहता तो कोई इशू नहीं है, अगर सेम नहीं रह रहा है तो के प्लस वन वर्टेक्स के थ्रू जाएगा ना, क्योंकि अगर सेम रह, बाकी अगर के के थ्रू ही जाना था तो सेम ही रहता, के प्लस वन के थ्रू जा रहा है इसलिए चेंज हो रहा है ना, तो अगर चेंज हो रहा है तो उस केस में हम क्या करेंगे, आई से के प्लस वन का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो हमारे पास है, के प्लस वन से जो जे का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो हमारे पास है, तो आई जे का जो हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो हमारा नया कंप्यूट हो जाएगा। यहाँ पे ये देखो जो हमारा ग्राफ है ये मैंने डिजिक्स्ट्रा में भी यूज किया था, इस ग्राफ का मैंने यहाँ पे इनपुट ले लिया हुआ है। तो सिक्स हमारी वर्टिसेस है, नाइन हमारी एजेस है, ठीक है ना, और यहाँ पे नाइन एजेस का इनपुट है कि वन से टू एज है, डायरेक्टेड एज है। तो ये एल्गोरिथम जो है डायरेक्टेड ग्राफ पे भी काम करती है और अनडायरेक्टेड ग्राफ पे भी काम करती है। यहाँ पे जो एजेस हैं ये डायरेक्टेड एजेस हैं, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे इनपुट ले लेता हूँ। तो इनपुट कैसे लेंगे, यहाँ पे देखो हमारा डिस्टेंस एरे क्या होगा ना, हमारा डिस्टेंस एरे जो होता है, हमारा डिस्टेंस एरे सबसे पहले ना सबका जो डिस्टेंस है वो इन्फिनिटी मान लेंगे हम, कि आई से कि जे का जो डिस्टेंस है वो हम बोल देंगे इन्फिनिटी है, ठीक है। यहाँ पे हम क्या बोल देंगे, इन्फिनिटी डिस्टेंस है। तो यहाँ पे मैंने पूरा जो एरे है वो इन्फिनिटी के बराबर कर दिया कि हर एक नोड का जो हर एक नोड से डिस्टेंस है, तो distance of I J D node क्या कर रहा है, आई से जे का डिस्टेंस है ना, तो वो मैंने बोल दिया सबका इन्फिनिटी मान लो, ठीक है। अब जैसे जैसे हमारी एजेस ऐड होंगी, ठीक है, हमारी जैसे जैसे एजेस ऐड होंगी तो हम क्या बोल देंगे यहाँ पे ना डिस्टेंस जो है हमारे इसके बराबर कर देंगे, वन से टू का एज हम वन के बराबर कर देंगे। एंड यहाँ पे एक और चीज मेरे को करनी है, if I equal equal J, ठीक है, अगर आई इक्वल इक्वल जे है तो डिस्टेंस ऑफ आई जे हम जीरो कर देंगे, है ना। सेम वर्टेक्स जो है हमारी उसका हम वर्टेक्स तो जीरो रखेंगे ना, वन से वन का जो डिस्टेंस है वो तो जीरो होगा, तो यहाँ पे इसको जीरो कर देंगे। एंड यहाँ पे एल्स के केस में, एल्स के केस में हम इन्फिनिटी कर देंगे। अब यहाँ पे हम इनपुट ले लेते हैं, हमारा एन क्या है, नंबर ऑफ वर्टिसेस, और एम हमारा क्या है, एम नंबर ऑफ एजेस। तो यहाँ पे इनपुट ले लेते हैं ग्राफ का, तो यहाँ पे एक्स से वाई के बीच में एज है और वेट हमारा डब्ल्यू टी वेट है, ठीक है। तो इसको इनपुट ले लिया, तो यहाँ पे क्या कर दूंगा मैं, distance of X to Y, distance of X to Y is equal to हमारा वेट आ गया, ठीक है, ये हमारा डिस्टेंस आ गया। अब इसके बाद Floyd Warshall Algorithm लगानी है। Floyd Warshall Algorithm कैसे लगानी है, हमें क्या करना है, सारे लेवल्स के थ्रू जाना है। लेवल्स क्या है कि कितनी नोड्स अलाउ करनी है, तो हमारे लेवल्स कितने होंगे, यहाँ पे हम लेवल्स बोल देते हैं, हमारा लेवल को बोलते हैं K, K is equal to one से लेके, K is equal to one से लेके कि पहले वन नोड को अलाउ कर सकते हैं, कि पहली नोड को अलाउ किया, फिर अपने एन नोड्स मतलब सारी नोड्स को अलाउ कर सकते हैं। तो K less than equal to N N plus plus K, ठीक है। तो ये के क्या हो गया, हमारा लेवल हो गया कि के is equal to one से एन तक हम जा सकते हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हर एक लेवल के लिए सारे के सारे आई टू जे का जो मिनिमम डिस्टेंस है वो निकालना है, और वही इक्वेशन यूज करनी है। यहाँ पे जो मैंने इक्वेशन बताई थी, ये वाली इक्वेशन सिंपल इक्वेशन है कि अगर के माइनस वन तक कैलकुलेटेड है, यहाँ पे जीरोथ लेवल तक कैलकुलेटेड है, हम वन के लिए शुरू करेंगे ना, तो जीरो मतलब कोई भी अभी अलाउड नहीं है, तो जीरो के लिए कैलकुलेटेड है अगर, तो D of I J is equal to D of I K plus D of K J. तो यहाँ पे दो फॉर लूप लगेंगे अंदर, तो पहले आई का फॉर लूप लगेगा कि हर एक आई के लिए करना और हर एक जे के लिए करना है, फिर अंदर उसके अंदर जे का फॉर लूप लगेगा। तो यहाँ पे अंदर हम बस फॉर लूप कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे के की जगह आई आ जाएगा, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, distance of I J, distance of I J is equal to minimum of distance of I J, जो करंट डिस्टेंस है, है ना, दोनों का मिनिमम लेना है। तो या तो क्या हो सकता है डिस्टेंस की वैल्यू पिछले वाले लेवल की हो, है ना, वो मिनिमम ले लिया, अगर चेंज हो रही है तो करंट डिस्टेंस, नया डिस्टेंस क्या होगा, अगर चेंज हो रही है तो वो क्या होगा हमारा डिस्टेंस ऑफ आई से लेके के तक का, है ना, आई से लेके के तक का, के नई नोड ऐड हुई है इस लेवल पे, प्लस डिस्टेंस ऑफ के से लेके जे तक का, तो ये हमारी नई नोड हो गई। तो ये हमारा मिनिमम डिस्टेंस कैलकुलेट हो गया और इतनी सी हमारी Floyd Warshall Algorithm है। अब ये देखने में बहुत सिंपल लग रहा है, बट यहाँ पे ये जो कॉन्सेप्ट है कि के माइनस वन लेवल्स को इंक्लूड किया था और उसके बाद केथ नोड को इंक्लूड कर रहे हैं, तो ये जो कॉन्सेप्ट है बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट के वीडियो में, इस वीडियो में तो नहीं, नेक्स्ट के वीडियो में मैं क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा एंड तुम्हें ये तो अभी कितना सिंपल दिख रहा है ना, बट तुम्हें अगर वो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है ना तो वो वाला क्वेश्चन तुम कभी कर ही नहीं पाओगे, चाहे तुमने डीपी के वे से सोचा हो, जैसे मर्जी सोचा हो, तो वो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि भाई के माइनस वन नोड्स को इंक्लूड किया था और के नोड को इंक्लूड करने वाले हैं, तो वो कॉन्सेप्ट के कारण वो नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व होगा जो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। बट यहाँ पे अभी हम इसको प्रिंट करा के देखते हैं हमारा जो डिस्टेंस है। तो यहाँ पे मैं क्या बोलता हूँ, for int I is equal to zero, तो ये अंदर वाला फॉर लूप कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे सी आउट डिस्टेंस है, एक बार प्रिंट करा के देखते हैं कि हमारा डिस्टेंस आ क्या रहा है। अगर हमारा डिस्टेंस इन्फिनिटी के बराबर है तो उस केस में तो हम क्या कर देंगे कि भाई इन्फिनिटी प्रिंट कर देते हैं, नहीं तो बहुत बड़ा नंबर प्रिंट हो जाएगा। तो ये हमारा डिस्टेंस एरिया आ गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे आई का मतलब क्या है, इन्फिनिटी वैल्यू है, ठीक है। आई का मतलब क्या है, इन्फिनिटी वैल्यू। तो यहाँ पे तुम ग्राफ में देखोगे कि हमारा वन से टू का जो डिस्टेंस है, हमारा वन से टू का डिस्टेंस वन है, तो यहाँ पे वन से टू का डिस्टेंस तुम देख रहे हो ये वन है। उसके बाद यहाँ से देख रहे हो shortest distance from one to five क्या है, ये टू बनता है इधर से और इधर से सेवन बनता है। तो यहाँ से वन से फाइव का हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ये देखो ये टू आ गया। फिर यहाँ से वन से सिक्स का डिस्टेंस देख रहे हो तुम, वन से सिक्स का डिस्टेंस क्या है हमारा one plus two plus one, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है हमारा, तो कितना हो गया फोर हो गया। तो यहाँ पे वन से सिक्स का तुम देख रहे हो फोर है। और यहाँ पे देखो सिक्स से फाइव कोई पाथ एग्जिस्ट नहीं करता है, तो सिक्स से फाइव यहाँ पे इन्फिनिटी है, ठीक है ना। तो जब डिस्टेंस इन्फिनिटी है मतलब कोई पाथ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। तो ये हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का पूरा कंप्यूट हो गया और ये हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस सारे के सारे पेयर्स के बीच में कि हर एक आई टू जे और जे टू आई का जितने भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो सारे के सारे कंप्यूट हो गए हैं। अब यहाँ पे ना कुछ चीजें जानने वाली है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात ये कि ये जो एल्गोरिदम है नेगेटिव वेट्स को हैंडल करती है, तो अगर तुम्हारे एजेस के वेट्स जो हैं वो नेगेटिव हो जाएं तो उस चीज को ये हैंडल करती है। दूसरी चीज यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट जानने वाली है कि negative weighted cycle, negative weighted cycle को ये चीज हैंडल नहीं करती है। कि अगर तुम्हारे साइकिल का जो नेट वेट है अगर वो नेगेटिव है तो वो उस चीज को हैंडल नहीं करती है। यहाँ पे एक बार वीडियो को पॉज करके देखो और सोचो कि उस चीज को यहाँ पे हैंडल क्यों नहीं करती है। मैं तो बताने वाला हूँ तो उस चीज को क्यों हैंडल नहीं करती है। तो लेट से हमारी कोई ग्राफ थी, यहाँ पे टू से लेके थ्री था, ठीक है, तो यहाँ पे वन वेट था और यहाँ पे माइनस टू वेट था, ठीक है। तो अगर मैं टू से थ्री जा रहा हूँ, ठीक है, टू से अगर मैं थ्री जा रहा हूँ तो मेरा नेट डिस्टेंस क्या हुआ, माइनस वन। अब मैं दोबारा जब टू से थ्री जाऊंगा तो मेरा नेट डिस्टेंस क्या हो गया, माइनस टू। दोबारा जब टू से थ्री जाऊंगा तो मेरा नेट डिस्टेंस क्या हो गया, अगर मैं लूप में जाता रहूं तो डिस्टेंस कम होता जा रहा है ना। तो यहाँ पे कोई शॉर्टेस्ट पाथ एग्जिस्ट ही नहीं करता है। जब भी नेगेटिव वेटेड साइकिल होता है तो तुम उस साइकिल में घूमते जा सकते हो, तो तुम्हारा डिस्टेंस मिनिमम कम ही होता जाएगा। तो ऐसे केसेस में कोई नेगेटिव वेटेड जो हमारा होता है कि नेगेटिव वेटेड साइकिल जो होता है उस केस में शॉर्टेस्ट पाथ डिफाइंड नहीं होता है, तो इसलिए वैसे केसेस में ये एल्गोरिथम काम नहीं करेगी। बट अगर नेगेटिव वेट्स है और नेगेटिव वेटेड साइकिल्स नहीं है तो ये हमारी एल्गोरिथम आराम से काम कर जाएगी बहुत अच्छे से। अब नेगेटिव वेट्स के केस में हमें एक और चीज ध्यान में रखनी है कि देखो अगर नेगेटिव वेट्स अगर हम यहाँ पे अलाउ करते हैं कि हम, हम क्या बोल रहे हैं कि हमारा distance of I K negative हो सकता है, ये distance of I J K J infinity हो सकता है लेट से। अगर ये चीज माइनस में हो और ये चीज इन्फिनिटी में हो तो एक्चुअली में आई टू जे के बीच में कोई एज एग्जिस्ट नहीं करती, कोई पाथ एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि ये चीज इन्फिनिटी है। ये चीज इन्फिनिटी का मतलब क्या है कि कोई पाथ एग्जिस्ट नहीं करता है, बट ये चीज जो है ये नेगेटिव है। तो एक्चुअल जो सम हम जब करेंगे तो वो ना इन्फिनिटी माइनस वन हो जाएगा। अगर एक्चुअल ये भी इन्फिनिटी हुआ तो ये जो मिनिमम वैल्यू है इन्फिनिटी माइनस वन बन जाएगी। तो वो हमें करना नहीं है, क्योंकि वो अब इन्फिनिटी नहीं रही वैल्यू, इन्फिनिटी से छोटी हो गई है वो वैल्यू जब हम नेगेटिव वेट्स को इंट्रोड्यूस कर देंगे। तो उस केस में क्या होगा कि हमारा डिस्टेंस आई जे में कुछ वैल्यूज तो इन्फिनिटी होगी, जिसका मतलब हम समझेंगे कि भाई उन एजेस के बीच में कोई पाथ एग्जिस्ट नहीं करता है उन वर्टिसेस के बीच में। बट कुछ वैल्यूज कैसी होंगी, infinity minus one, infinity minus two या इन्फिनिटी से थोड़ी छोटी होंगी बट स्टिल काफी लार्ज वैल्यूज होंगी, तो उनको हम कंसिडर कर लेंगे कि ये डिस्टेंस है, बट वो डिस्टेंस नहीं है। तो अगर तुम्हारी नेगेटिव वेट्स हैं ग्राफ में तो यहाँ पे ना तुम एक कंडीशन डाल सकते हो, इफ डिस्टेंस ऑफ आई से के, डिस्टेंस ऑफ आई से के not equal to infinity है ना, and distance of K to J, distance of K to J not equal to infinity. अगर ये दोनों चीजें हमारी सेटिस्फाइड हैं तो ही तुम नीचे वाला जो चीज है डिस्टेंस वाला रन करो। क्यों? क्योंकि अगर इनमें से कोई भी, मतलब अगर ये इन्फिनिटी के बराबर हुआ ये चीज, मतलब पाथ ही एग्जिस्ट नहीं करता है। अगर ये चीज इन्फिनिटी के बराबर हुआ तो भी पाथ एग्जिस्ट नहीं करता है, तो आई से जे का पाथ टोटल बनेगा ही नहीं ना, तो उस केस में मिनिमाइज करना क्यों है? तो अगर पाथ एग्जिस्ट कर रहा है आई से के का और के से जे का, तो ही मिनिमाइज करने का ट्राई करो, नहीं तो मत ट्राई करो, ठीक है ना। तो ये हम एक कंडीशन डाल सकते हैं नेगेटिव वेट्स के केसेस में। तो ये हमारा सिंपल सा हो गया। एंड यहाँ पे तुम देख सकते हो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो काफी सिंपल है, तीन फॉर लूप है, तो इसकी हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी, ओ ऑफ एन क्यूब, जहाँ पे हमारी एन क्या है, नंबर ऑफ वर्टिसेस हैं। तो फ्लॉयड वॉर्शल की हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है, ओ ऑफ एन क्यूब, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। तो आई होप तुम सबको ये सारी चीज समझ आ गई हो, ये एल्गोरिथम कैसे वर्क करी। नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं होगा। इसके स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन तो देखो तुम्हें नेट पे मिल ही जाएंगे, जिसमें क्या करना होगा, कोई डिस्टेंस निकालना होगा सारी वर्टिसेस का, बट वो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन ये बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है जिसे कॉन्सेप्ट समझ आएगा कि ये जो कॉन्सेप्ट है के और के प्लस वन लेवल्स का, इसका एक्चुअली में मॉडिफाई करके कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में एक क्वेश्चन देखेंगे जिससे तुम्हें पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी चीजें। तो आई होप तुम सबको ये वीडियो अच्छा लगा हो। कुछ भी डाउट हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, Discord में टैग करके पूछ सकते हो। अगर वीडियो अभी तक एंड तक देख लिया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ग्रीन हार्ट छोड़ दो, जिससे मुझे पता चलेगा कि तुमने वीडियो एंड तक देखा है। दोस्तों हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then good bye.